नश्कार में पिंटो शिंग यादो आप सभी का स्वागत करते हैं दोस्तो जिस तरीके से खेसारी लाल यादो और पमन सिंग का भी बात चल रहा था उसके बार खेसारी लाल यादो का एक वीडियो शोशल मीडिया पर वारल हुआ तो उसको लेकर लोग जुंड बनाकर खेसारी लाल यादो को घिरने की कोशिश करने लगे और तमाम लोग जो हैं फेस्बुक पर लाइब आकर खेसारी लाल यादो को खरी खोटी शुनाते नजर आये लेकिन खेसारी फैंस जो हैं वो कम नहीं है खेसारी फैंच नहीं उनको लतार के रख दिया और जिस तरीके से रोमेंटिक राजा पर अपना प्यार बरसाया अपना प्यार दूलार दिया उसके बाद पिरोधियों के पसीने भी छुट गए होंगे लेकिन ये बिबाद इतना आगे बढ़ गया कि अक्षरा सिंग ने भी उन शुपरिस्टारों को खरी खोटी सुनाती नजर आई और उनको जो है बरसाती मेढग तक बता दिया लेकिन इसी बीच काजल रागवानी की चर्चा ना हो ये कैसे हो सकता है बात करें तो इन बिबाद पर काजल रागवानी एक चैनल को इंटर्विव दे रही थी और इ ये बड़े सुपरिस्टार हैं दोनों बड़े सुपरिस्टार हैं दोनों मेहनत करते हैं लेकिन पता नहीं भोजपूर इंडस्ट्री को किस और ले जा रहे हैं क्या कर रहे हैं क्या सोच रहे हैं क्यों अपने आप में ये ऐसे कर रहे हैं मुझे ये नहीं पता यानि कि इन दिप्लोमेटिक अंदाज में जो हैं काजल रागवानी ने अपना बयान दर्ज कराया और उन्होंने ये भी कहा कि हम लड़कियों को बोलने कहा दे जाता है भोजपूरी इंडस्ट्री में बिना एक्टर के कुछ नहीं हो सकता है हम लड़कियां बोलेंगे तो हमें दबा दि जाएगा इस प्रकार के तमाम जो चीजे हैं वो कहीं न कहीं डिप्लोमेटिक अंदाज में काजल रागवानी ने किया है हाला कि कुछ लोग ये कॉमेंट कर रहे हैं कि खेसारी लाल यादों के साथ इतने दिन काम की हैं खेसारी लाल यादों के साथ चमकती सितारा थी खेस इसका है इस बात को लेकर भी कई सारे लोग शवाल कर रहे हैं तो वहीं फिल्मों के सवाल पर ये कहा कि काजर आगवानी ने कहा कि हमने कई फिल्में शायन कर लिये हैं वो बयस्त है हम बयस्त है इसलिए हम साथ नहीं आ रहे हैं तो इस तरीके का जो तमाम सवाल थे इसका सारी चीजों पर आपकी क्या परतेक्रिया है क्या काजर आगवारी को वन साइटेड आकर खेसारी लल्यादों कर सपोर्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बते जिएगा था हमें धन्वाद